नमस्कार, आप देख रहे हैं VIRAT 24 NEWS. मैं हिना। इंदौर में पुलिस कस्टडी में एक बदमाश की मौत का मामला सामने आया। बदमाश पर मानपुर धाम नोद सहित कई जगह केस दर्ज थे। मौत के बाद S.P ने न्यायिक जांच की सिफारिश कर दी है। मानपुर थाने में पदस्थ एसआई, दो एएसआई और दो आरक्षकों को निलंबित कर पुलिस लाइन ग्रामीण में अटैच कर दिया है। मानपुर पुलिस ने लूट की साजिश के मामले में गिट्टी फोड़ा के रहने वाले बदमाश अर्जुन सिंगारे उम्र 19 वर्ष को पकड़ा था। पुलिस का दावा है कि पूछताछ के दौरान उसकी हालत बिगड़ गई, उसे लेकर अस्पताल ले जाया गया, जहां डॉक्टरों ने उसकी मौत की पुष्टि कर दी। हालांकि मामले में पुलिस पर मारपीट के आरोप भी लग रहे हैं। गुस्साए परिजनों ने मानपुर थाने में सामने ही मुंबई आगरा नेशनल हाईवे जाम करने की कोशिश की, जहां परिजनों के साथ जया संगठन के कार्यकर्ता भी बड़ी संख्या में मौजूद हैं। परिजनों का कहना है कि हमें मुआवजा और सरकारी नौकरी दी जाए। चक्का जाम के दौरान नेशनल हाईवे पर गाड़ियां भी डाइवर्ट की गई हैं। पुलिस कस्टडी में अर्जुन की मौत के बाद परिवार के लोग थाने में पहुंच गए और पुलिस पर उसके साथ मारपीट करने का आरोप लगा है, जिससे उसकी मौत हो गई। अर्जुन की बहन थाना परिसर में फूट फूट कर रो रही हैं। ग्रामीण S.P भगवत सिंह विरदे ने बताया, मामले में पांच पुलिसकर्मियों को निलंबित किया है। प्रथम दृष्टि में इन्हें दोषी पाया गया है। इस मामले की ज्यूडिशियल जांच में जो भी दोषी पाया जाएगा उसके आधार पर कार्रवाई की जाएगी। मानपुर पुलिस ने लूट की साजिश में अर्जुन के साथ अन्य युवकों को भी पकड़ा था। पुलिस हथियार जब्त करने के लिए उसे लेकर गए थे। इस दौरान अर्जुन के पास से आठ लाख रुपए की बाइक जब्त हुई थी, जो चोरी की बताई जा रही है। अर्जुन गंभीर अपराधों में लिप्त था और कई बड़ी वारदात कर चुका था। गुरुवार को ही पुलिस ने अर्जुन और उसके साथियों को लूट की वारदात को अंजाम देने की योजना बनाते हुए गिरफ्तार किया था, पर वह मौके से फरार हो गया था। पुलिस टीम ने उसे शुक्रवार रात को घर से गिरफ्तार किया था, पर वह मौके से फरार हो गया था। पुलिस टीम ने उसे शुक्रवार रात को घर से गिरफ्तार किया। उस वक्त भी पुलिस वालों के साथ परिवार वालों ने हाथापाई की थी।
जो है सर वेपन जब्त करना था, पुलिस इसको लेके गई थी, पूछताछ कर रही थी। वेपन जब जा रही थी तो उसकी तबीयत खराब हुई, इसको मानपुर हॉस्पिटल में एडमिट करवाया, जहाँ इसकी मृत्यु हो गई। इसके सबको एम में भेजा है, न्यायिक जांच के आदेश हो गए हैं।